Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको designer puff sleeve cap बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया हुआ है और मैंने ये गोल्डन कलर की लेस ली हुई है। आप कोई भी लेस इसमें लगा सकते हैं। तो सबसे पहले जितना भी हमारा गले का राउंड होता है उससे एक इंच लेस हमें एक्स्ट्रा कट कर लेनी है। तो लेस को मैंने 16 इंच तक का कट किया है। तो मेरा पूरा गले का राउंड 15 इंच का है, तो एक इंच लेस मैंने एक्स्ट्रा कट की हुई है। तो इस तरह से मैंने 16 इंच की लंबाई की लेस कट कर ली है। अभी ये दो लेस है वो मैंने स्लीव के लिए कट की हुई है। तो जितनी भी आपकी स्लीव का राउंड है उससे दो इंच लेस आपको एक्स्ट्रा कट करनी है। तो मेरी स्लीव की चौड़ाई आठ इंच की है, तो मैंने दस इंच की लेस कट की हुई है। आप अपने हिसाब से लेस को कट कर सकते हैं। जितना भी आपका स्लीव राउंड है उतनी आपको लेस कट करनी है। उसके बाद मैंने ये स्लीव के लिए दो पट्टियाँ कट की हुई है। तो इसे मैंने डबल फोल्ड करके बिछाया हुआ है, क्योंकि ये हमारा जॉर्जेट फैब्रिक थोड़ा पतला होता है, इसलिए मैंने दो दो पट्टियाँ कट की हुई है। और जितनी हमारी स्लीव की लेस की लंबाई है उतनी ही हमें पट्टी की लंबाई लेनी है। और पट्टी की जो चौड़ाई है वो मैंने चार इंच की रखी है। अभी देखिए एक पट्टी को इस तरह से हमें सीधा ही रखना है और उसके ऊपर लेस को हम सीधा ही रखेंगे। तो नीचे से हमें आधा इंच छोड़ते हुए लेस को रखना है, क्योंकि हम नीचे की बॉर्डर भी फोल्ड करने वाले हैं, इसलिए नीचे से आधा इंच छोड़ देना है और लेस को रखते हुए सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड कर लेना है और उसके दोनों साइड पर हमें आधा आधा इंच का गैप रखते हुए सिलाई लगा देनी है। दोनों ही साइड में आधा इंच का गैप रखते हुए सिलाई लगा देंगे। और इसी तरह से दूसरा जो फैब्रिक है उसे भी हम सीधा ही रखेंगे और उसके ऊपर लेस को भी सीधा ही रखना है और सिलाई लगा देनी है आधा इंच छोड़ते हुए। उसके बाद दोनों साइड से आधा इंच का गैप रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद ये जो कॉलर के लिए मैंने दूसरा फैब्रिक कट किया हुआ है और इसे भी मैंने दो पट्टियों में कट किया हुआ है। आप सिंगल पट्टी भी यूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने चार इंच की रखी है और जितनी हमने लेस की लंबाई रखी थी उतनी ही हमें फैब्रिक की लंबाई भी रखनी है। अभी इसके ऊपर भी नीचे की साइड आधा इंच छोड़ते हुए हमें लेस को सीधा ही रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगाकर लेस को अटैच कर लेना है। उसके बाद जो ऊपर वाला फैब्रिक है उसे हम इसके ऊपर रख देंगे इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए और दोनों साइड से आधा आधा इंच का गैप रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है दोनों ही साइड से। तो देखिए मैंने कॉलर में सिलाई लगा दी है। अभी इसके कोने पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे। दोनों साइड के कोनों पर हमें एक छोटा सा कट लगा देना है और इस पट्टी को हमें सीधी साइड पर पलट देना है। तो पलटने से ये जो हमारी लेस पट्टी हमने अंदर की साइड लगाई थी वो कुछ इस तरह से बाहर की साइड पर नजर आएंगी। देखिए इस तरह से।
तो ये हमारा कॉलर बनकर रेडी हो चुका है। नीचे की बॉर्डर हम बाद में फोल्ड करेंगे। उसके बाद स्लीव की जो पट्टी है उसके ऊपर भी मैंने सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से। अभी इसके कोनों पर भी हम एक छोटा-छोटा कट लगा देंगे और इस पट्टी को भी हमें सीधी साइड पर पलट देना है। तो देखिए ये लेस इस तरह से हमारी बाहर की साइड नज़र आएंगी। नीचे की बॉर्डर हम बाद में फोल्ड करेंगे और दूसरी पट्टी को भी मैंने सिलाई लगाकर रेडी कर लिया है। अभी इसे भी हम सीधी साइड पर पलट देंगे और इसके कोनों को भी हमें अच्छे से बाहर निकाल लेना है। और ये हमारे स्लीव का पफ बनकर रेडी हो चुका है। अभी हम स्लीव को रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये फैब्रिक कट किया हुआ है और इसकी जो चौड़ाई है वो कम से कम हमें 40 इंच तक की रखनी है, क्योंकि हम इसमें गैदर्स बनाने वाले हैं। तो इसकी चौड़ाई 40 इंच की हमें रखनी है और स्लीव की जो लंबाई है वो हमारी 28 इंच की रेडी होगी। तो इसकी जो लंबाई है वो मैंने 25 इंच की रखी है। नीचे से हमारा 2 से 3 इंच का पफ हम अलग से अटैच करने वाले हैं। तो इसकी जो लंबाई है वो मैंने 25 इंच की रखी है। अभी सबसे पहले जो इसकी किनारी है उसकी बॉर्डर को हमें डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और दूसरी साइड की किनारे की बॉर्डर को भी हम डबल फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। उसके बाद जो इसकी चौड़ाई है वहाँ पर हमें आधा इंच का गैप रखते हुए बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगानी है। तो ऊपर और नीचे दोनों साइड की बॉर्डर पर हम आधा इंच का गैप रखते हुए बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगाएंगे गैदर्स बनाने के लिए। उसके बाद मैंने दूसरी स्लीव का फैब्रिक भी कट कर लिया है और पहले इसकी भी लंबाई वाली बॉर्डर को हम फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने स्लीव की दोनों साइड की बॉर्डर को फोल्ड कर लिया है और ऊपर और नीचे मैंने इसमें बड़ा टाका करके सिलाई लगा दी है। अभी हमें एक धागे को हल्के हल्के खींचना है और इसकी गैदर्स बना लेनी है। इस तरह से गैदर्स को सेट कर लेंगे ऊपर से भी और नीचे से भी। उसके बाद ये जो हमारा कॉलर है इसे हम इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और इसके बिल्कुल सेंटर में हमें एक निशान लगा देना है। बिल्कुल सेंटर में निशान लगा लेंगे। उसके बाद जो हमने सेंटर में निशान लगाया है उसके दोनों साइड पर हम एक एक इंच पर निशान लगा लेंगे, क्योंकि बीच में हम 2 इंच का गैप रखने वाले हैं। तो सेंटर से दोनों साइड पर हमें एक एक इंच पर निशान लगा देना है। राइट साइड पर भी और लेफ्ट साइड पर भी हम एक एक इंच पर निशान लगा लेंगे। तो ये 2 इंच का गैप हमारा बीच में आएगा। उसके बाद ये जो पट्टी हमारी है कॉलर की, तो नीचे से हमने इसकी बॉर्डर को अभी फोल्ड नहीं किया है। तो जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें इस जो स्लीव की गैदर को अच्छे से सेट कर लेना है।
जितनी कि हमारी कॉलर में एडजस्ट हो सके उतनी हमें गैदर्स को सेट कर लेना है। उसके बाद ये जो पट्टी है इसकी बॉर्डर हम आधा इंच तक अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। आप चाहे तो पहले इसमें सिलाई भी लगा सकते हैं। उसके बाद ये जो हमारी फ्रिल है इसे हमें इसके अंदर डाल लेना है। तो ध्यान रहे जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहीं तक हमें इसमें सिलाई लगानी है गैदर्स को सेट करते हुए। और बीच में जो दो इंच की पट्टी एक्स्ट्रा बचेगी उस पर भी हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद दूसरी साइड पर भी हम ये गैदर्स अच्छे से सेट कर लेंगे और जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहीं तक हम इसमें सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से दोनों ही स्लीव को अटैच कर लिया है और बीच में हमारा दो इंच का गैप रहेगा जो कि हमारे नेक पर आएगा। अभी नीचे भी जो हमने बड़ा टाका करके सिलाई लगाई है तो उसे भी हमें एक धागे को खींचते हुए इसकी गैदर्स को सेट कर लेना है। जितना हमारा स्लीव का पफ है उतनी हमें फ्रिल को एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद ये जो हमने स्लीव के लिए पट्टी रेडी की हुई है उसके बराबर हमें गैदर्स को सेट कर लेना है। उसके बाद पट्टी की जो नीचे वाली बॉर्डर हमने खुली छोड़ी थी उसे इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। आप चाहे तो इस बॉर्डर को प्रेस लगाकर सेट भी कर सकते हैं। उसके बाद ये जो हमने स्लीव की गैदर्स को सेट किया है उसे हमें इसके अंदर डाल लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हम गैदर्स को सेट कर लेंगे। जितना हमारा पफ है उतनी हमें गैदर्स को सेट कर लेना है। उसके बाद ये पफ की दोनों साइड की बॉर्डर को हम इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसे प्रेस से सेट कर लेंगे और इस स्लीव को इसके अंदर डाल लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है दोनों ही पफ में और ये स्लीव बनकर हमारी रेडी हो चुकी है। अभी इस स्लीव के ऊपर हम एक साइड से इसके ऊपर हुक्स लगाएंगे और एक साइड से हम इसमें आइस बना लेंगे इस तरह से। तो ऊपर की साइड से हम आइस बना लेंगे और अंदर वाली साइड से हम इसमें हुक लगा लेंगे। इस तरह से हमारे हुक और आइस स्लीव के ऊपर आएंगे। और इसी तरह से दूसरे स्लीव के ऊपर भी हम हुक्स एंड आइस लगा लेंगे इस तरह से। और ये जो हमारा कॉलर है उसके ऊपर भी हम पीछे की साइड से ऊपर की साइड हम इसमें आइस बना लेंगे और अंदर वाली साइड हम इसमें हुक्स लगा लेंगे। जो रेडीमेड स्टील के आइस मिलते हैं वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं और हुक लगा सकते हैं। तो इसी के साथ ही हमारे designer puff sleeve cap बनकर रेडी हो चुकी है और ये है इसका फाइनल लुक। सो फ्रेंड्स, आप इसे सेम कलर के gown के साथ पेयर कर सकते हैं, यानी कि सेम कलर का gown बनाकर भी आप इसे पहन सकते हैं या फिर सेम कलर का crop top बनाकर भी आप इसे पहन सकते हैं और ये बहुत ही ब्यूटीफुल लुक देता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.